जय हिंद दोस्तों, मैं आपका भाई MOHNISH iBN AZAM आपसे एक बहुत ज़्यादा ज़रूरी बात करने के लिए आया हूं और मैं आप सबसे गुजारिश करूंगा कि आप ये video को पूरा देखें, क्योंकि ये कितनी ज़रूरी और कितना महत्वपूर्ण विषय है, इस बात की जानकारी आपको video पूरा देखते साथ ही पता चल जाएगी। आज इस जो आज़ाद हिंदुस्तान में हम सांस ले रहे हैं, अगर इस आज़ाद हिंदुस्तान में आज शहीद भगत सिंह, शहीद अशफाकुल्ला खां, Netaji Subhash Chandra Bose, barrister father of the nation Mohandas Karamchand Gandhi, Bharat Ratna doctor Bhimrao Ramji Ambedkar और छत्रपति शिवाजी महाराज और टीपू सुल्तान अगर जिंदा होते तो वो ये कहते कि क्या यही वो आज़ाद भारत के लिए हमने अपना खून पसीना बहाया था? क्या यह वही आज़ाद भारत है जिसके लिए हमने अपनी जान दी थी? क्या ये वही आज़ाद भारत है जिनके लिए हमने अपनी ज़िंदगी लुटा दी, निछावर कर दी? और ये आपस में लड़ रहे हैं। शुरुआत से देखा जा रहा है कि राजकरण में पॉलिटिशियंस लोग HinduMuslim को लड़ाते हैं, हमें एक दूसरे का दुश्मन बनाते हैं, हमें राम मंदिर और बाबरी मस्जिद के लिए लड़ाते हैं। पर अब कुछ ऐसा हुआ जिसने शर्म से मेरे सर को झुका दिया, मेरे नज़रों को झुका दिया और मुझे आज शर्म होती है कहते हुए कि मैं एक हिंदुस्तानी हूं। क्या वजह है उसकी, क्यों मैं ऐसी बात कह रहा हूं, आइए मैं आपको बताता हूं। दोस्तों, हिंदुस्तानी संस्कृति में डॉक्टर एक ऐसी पदवी है, डॉक्टर एक ऐसा डेजिग्नेशन है जिसे जान बचाने वाला कहा जाता है। हिंदुस्तानी संस्कृति में भगवान के बाद अगर किसी का दर्जा है तो वह डॉक्टर का है। इस तरह हिंदुस्तानी संस्कृति मानती है। और ऐसे ही एक डॉक्टर ने कुछ ऐसी बात कह दी जिन्होंने हमें खून के आंसू रुलाए, जिनने डॉक्टर पे और डॉक्टर के जितने डॉक्टर पेशे में जितने लोग हैं उनसे हमारा विश्वास उठने पे मजबूर कर दिया। मैं बात कर रहा हूं Kanpur के एक डीन, एक principal के ओहदे पे बैठने वाली Dr Aarti Lalchandani की। Dr Aarti Lalchandani Ganesh Shankar Vidyarthi medical college Kanpur Uttar Pradesh में principal डीन की हैसियत से बैठती हैं और ये कहती हैं कि सारे मुसलमान आतंकवादी हैं, जितने भी Coronavirus से ग्रस्त मुसलमान हैं वो सब आतंकवादी हैं। सुनिए।
Patient है, ये जेन्युइन नहीं है।
तो सही है, ये तो आए ही हैं ये करने, ये तो Terrorist हैं। कहना कह नहीं पाए, कहना नहीं चाहिए, पर ये Terrorist हैं और इनको हम वीआईपी ट्रीटमेंट दे रहे हैं और खाना पीना ये वो अपनी
अंडरस्टूड है मैम सबके।
सब जो उसके बाद भी रवैया।
मैन पावर लगा रहे हैं, अपना रिसोर्सेज इन पे एग्जॉस्ट कर रहे हैं, अपने डॉक्टरों को बीमार कर रहे हैं, इनके लिए अपना खाना ख़त्म करा रहे हैं, होटल का बिल पे कर रहे हैं। हम लोग रोज ए, लाख सवा लाख रुपया होटल बिल पे कर रहे हैं इन लोगों का।
आपने सुना किस तरह डॉक्टर आरती, मैं तो इन्हें डॉक्टर भी कहना नहीं चाहता, ये वो बदतरीन शख्स है जो डॉक्टर प्रोफेशन का नाम खराब करती है। डॉक्टर प्रोफेशन वो प्रोफेशन है जो अगर कोई मरीज उनके सामने आता है तो वो केवल उनके लिए मरीज होता है, ना वो आतंकवादी होता है, ना वो पुलिस वाला होता है, ना वो सिविलियन होता है और ना ही वो जवान होता है, बल्कि सिर्फ और सिर्फ मरीज होता है। और इनकी जो कसम खाते हैं वो कसम साफ तौर पे कहती है कि हम बेगर जात पात देखे, बेगर किसी चीज का भेदभाव किए अपने मरीज का इलाज करेंगे। क्या उस कसम को, उस ओथ को ये डॉक्टर भूल चुकी है? Aarti Lalchandani, जिन्हें डॉक्टर बोलने पे भी मुझे शर्म आती है, इनने कहा कि जितने Coronavirus Patient है ये आतंकवादी हैं। मैं पूछना चाहता हूं योगी आदित्यनाथ सरकार से और देश के प्रधान सेवक नरेंद्र दामोदर दास मोदी से, आपका फैलाया हुआ जहर इस कदर फैल गया है कि आज बड़े पदवी पे बैठने वाले, मेडिकल कॉलेज चलाने वाले, बड़े-बड़े संस्था को संभालने वाले लोग इस तरह का जहर उगल रहे हैं कि मुसलमान जितने कोविड 19 से ग्रस्त हैं वो आतंकवादी हैं, इन्हें जान से मार देना चाहिए। हिंदू Coronavirus नहीं फैला रहे हैं, मुसलमान Coronavirus फैला रहे हैं और सारे Coronavirus ग्रस्त आतंकवादी हैं। मैं पूछना चाहता हूं हिंदुस्तान की सरकार से कि वुहान शहर में चाइना से जो ये कोविड 19 Coronavirus डिजीज 2019 फैला, क्या वो मुसलमान ने फैलाया? मैं पूछना चाहता हूं हिंदुस्तान से और हिंदुस्तान की आवाम से कि जब 30 जनवरी 2019 को पहला कोविड 19 का पॉजिटिव पेशेंट केरला में मिला था, उसके बाद जो सबसे बड़ी भव्य रैली, जो सबसे बड़ी पॉलिटिकली एजेंडा सेट की हुई जो रैली और रोड शो निकाला गया था, जिसमें 1.5 लाख के करीब लोग एक साथ पूरे हिंदुस्तान से जमा हुए थे, क्या वो मुसलमान था?
क्या नरेंद्र दामोदर दास मोदी मुसलमान है जिसने नमस्ते ट्रंप की आड़ में अपने पॉलिटिकल एजेंडा को सेट करने के लिए जो रैली निकाली, वो रैली में डेढ़ लाख लोग कंधे से कंधा मिला के खड़े थे। 24 फरवरी को, 25 फरवरी को, वो फरवरी के महीने में ट्रंप को बुलाया गया, डेढ़ लाख लोगों को जमा किया गया। क्या वो ऑर्गेनाइज करने वाला जो मेन इंसान था, क्या वो मुसलमान था? आप लोग क्यों इन लोगों के बहकावे में आते हैं और ऐसे लोग को एंटरटेन करते हैं? मैं गुजारिश करना चाहूंगा डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट Kanpur, और ये मेरा आह्वान है, और मैं state of Uttar Pradesh, CM of Uttar Pradesh और चीफ मिनिस्टर योगी आदित्यनाथ और साथ ही साथ prime minister of India Narendra Damodar Das Modi से गुजारिश करना चाहूंगा, ऐसे डॉक्टर को जो अपने आप को डॉक्टर कहते हैं, इन्हें फौरन बर्खास्त किया जाए और इन पे जल्द से जल्द कार्रवाई हो, और I want to see them behind bars. और साथ ही साथ मैं हाथ जोड़ के गुजारिश करता हूं और मैं गुजारिश के साथ चेतावनी भी देता हूं, कम से कम इस Coronavirus, इस Lockdown, इस महामारी में तो हिंदू मुसलमान मत करो, एक साथ आओ। एक बार ये महामारी संकट चला जाए हिंदुस्तान से, फिर जी भर के कर लेना हिंदू मुसलमान। अगर आप मेरी बात से सहमत हो तो इस video को शेयर करो। मैं आपका भाई MOHNISH IBN AZAM आपसे गुजारिश करता हूं कि इस आवाज को उन बहरे कानों तक पहुंचाओ, ताकि ऐसे लोग उस पदवी पे ना बैठ सकें जो लोगों को मोटिवेट करते हो, लोगों को शिक्षा देते हो। क्योंकि अगर शिक्षित लोग भ्रष्ट होंगे, अगर शिक्षा देने वाले लोग भ्रष्ट होंगे, तो पूरा समाज, पूरा सिस्टम भ्रष्ट होगा। मैं आपका भाई MOHNISH IBN AZAM आपसे इजाजत लेता हूं। अस्सलाम वालेकुम, जय हिंद, जय महाराष्ट्र।